Please like subscribe and press bell icon for all notification.
हमें वो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर निकालना है जिसके पावर इस Matrix पर करने पर वो आइडेंटिटी Matrix दे दे ऑर्डर टू का, यानी कि ये जो गिवन Matrix है इसका लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर एन क्या होगा कि हमें आइडेंटिटी Matrix मिल जाए ऑर्डर टू का, यानी कि वन ज़ीरो ज़ीरो वन। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एंगल देख रहे हैं कि पाई बाई फोर यूज़ किया गया है, इसको लेट कर लेते हैं थीटा ताकि हमें सुविधा रहे। और कुछ रूल्स को हम देख लेते हैं, mathematics के कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूलेज हैं। तो सबसे पहला फार्मूला है साइन ए प्लस बी का, ये होता है sine A cos B, sine A cos B plus cos A sine B. और जो दूसरा फार्मूला है वो है कोस ए प्लस बी, तो ये क्या होता है cos A cos B minus sine A sine B. तो ये दो फार्मूले इस प्रॉब्लम में यूज़ होंगे। तो यहाँ पर अगर मैं Matrix ए मान लेता हूँ और पाई बाई फोर की जगह थीटा, तो ये Matrix हो जाती है cos theta minus sine theta और साइन थीटा कोस थीटा। इस तरह से ये टू बाई टू का Matrix है। और सबसे पहले क्योंकि मुझे ऐसे पावर देखनी है तो सबसे पहले मैं स्क्वायर करके देखता हूँ इस Matrix को इसी से, कोस थीटा साइन थीटा और minus sine theta cos theta. तो जब मैं स्क्वायर करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है, तो पहला एलिमेंट मुझे मिलेगा cos square theta minus sine square theta, यानी कि कोस टू थीटा। दूसरा एलिमेंट मिलेगा row wise cos theta sine theta plus cos theta sine theta, तो ये हो जाएगा साइन टू थीटा। और ये एलिमेंट मुझे मिलेगा माइनस के sine theta cos theta minus sine theta cos theta, तो माइनस साइन टू थीटा, और फिर से ये मिल जाएगा मुझे कोस टू थीटा। इस तरह से मुझे ए स्क्वायर Matrix ये मिल गई है। तो आप यहाँ पर जनरलाइज कर सकते हैं और आपने अपने इंटर कॉलेज में भी इसको स्टडी करा होगा। A raise to the power n यहाँ से मिलेगा मुझे cos n theta sine n theta और माइनस साइन थीटा, और ये मिलेगा कोस एन थीटा। अब ये पावर एन करने पर मुझे जो मिल रहा था ये मिल रहा था identity matrix of correct size, यानी कि वन ज़ीरो ज़ीरो वन। तो अब मैं दो Matrix को कंपेयर करा देता हूँ, यानी इक्वालिटी ऑफ टू Matrix की हेल्प से या आइडिया से हम यहाँ पर कंपेयर करेंगे। तो यहाँ से हमें मिलता है cos n theta equals to one. और कोस का ग्राफ आप जानते हैं कि इवन पाई का जब वो मल्टीपल होता है तो इवन पाई मल्टीपल पर ये वन वैल्यू देते हैं। तो हम मान मान लेते हैं कि एक टू एम इवन में कंसिडर कर लिया, जब वो टू एम होगा तो एन जो है जब वो टू एम टाइप का होगा तब हमें वो वन वैल्यू देगा। तो हम रख देते हैं यहाँ पर cos n theta equal to cos two m pi, और हम यहाँ पर थीटा की जगह पाई बाई फोर भी पुट कर देते हैं, तो cos n pi by four equal to cos two m pi. यहाँ से आप देख सकते हैं कि n pi by four equal to two m pi, और पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाता है, एन का वैल्यू जो आता है वो एट एम आता है। अब आप कोस के ग्राफ से यहाँ पर ये आइडिया निकाल सकते हैं कि आपका जो ग्राफ है वो वन वैल्यू कहाँ पर देता है। तो m का वैल्यू ज़ीरो हो सकता है, वन हो सकता है, तो जब m का वैल्यू ज़ीरो रखेंगे तो ये n इक्वल्स टू ज़ीरो आएगा और वन रखेंगे तो एट आएगा। क्योंकि हमसे लीस्ट पूछा गया था, इस हिसाब से ऑप्शन बी करेक्ट। यहाँ पर एक फंक्शन एफ एक्स डिफाइन किया गया है जो जीरो से x, x square minus t square g t d t इस तरह से दे रखा है, और जी जो है एक रियल वैल्यूड फंक्शन है, तो हमें बताना है एफ प्राइम एक्स क्या होगा। तो एफ प्राइम एक्स का मतलब हुआ हमें इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करना होगा, और इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो लेफ्ट राइट हैंड साइड में आपको लेबनिज रूल को यूज करना होगा। तो लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगी f prime x equals to, यहाँ पर वेरिएबल ऑफ इंटीग्रल को चेंज करना होगा अपर लिमिट से, तो x square minus x square, t की जगह एक्स, एक्स ले लेगा, तो यहाँ से जी टी ये हो जाएगा, और फिर अपर लिमिट का डेरिवेटिव यानी कि वन, तो ये एक्स स्क्वायर माइनस एक्स ये फाइनली हमारा जीरो हो जाएगा, ये टर्म हमारी जीरो हो गई। माइनस सेम वर्क करेंगे लोअर लिमिट के लिए, और फिर लोअर लिमिट का डेरिवेटिव, तो लोअर लिमिट जीरो है तो इसका डेरिवेटिव जीरो होगा, तो एंटायर टर्म जो होगी वो जीरो को चली जाएगी, प्लस ये इंटीग्रल होगा जीरो से x partial derivative with respect to x, जो यहाँ पर वेर लिमिट में इंटीग्रल की लिमिट में होता है उसके रेस्पेक्ट में लेते हैं, और x square minus t square g t d t हमें ये लिखना होगा। तो यहाँ से एफ प्राइम एक्स जो इक्वल है वो किसके है, फाइनली लास्ट टर्म के, यानी कि जीरो से x two x g t d t, और इसको मैं लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ टू एक्स जीरो से x g t d t. इस हिसाब से मेरा ऑप्शन डी करेक्ट होगा।
लेट y1x और y2x linearly independent solution है इस डिफरेंशियल इक्वेशन के, और p और q जो यूज किए गए हैं वो सिंगल वेरिएबल x का कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है इंटरवल i पर, और y3 एक अनदर फंक्शन है जो y1 और y2 का लीनियर कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ पर जो a और b ये यूज किए गए हैं इसको आप कांस्टेंट रीड कर सकते हैं। यहाँ पर ऐसे ही y4 एक अनदर फंक्शन लिया गया है जो y1 और y2 का लीनियर कॉम्बिनेशन है, और इसमें जो यूज किए गए हैं c और d ये भी आपके कांस्टेंट हैं। तो हमें ये बताना है कि ये y3 और y4 जो हैं लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे कब, यानी कि इनके जो कॉफिशिएंट हैं इसमें जो यूज किए गए हैं लीनियर कॉम्बिनेशन में, इसमें क्या रिलेशन होना चाहिए ये हमें फाइंड आउट करना है। तो अगर हमें Linear Algebra में अगर इस तरह के प्रॉब्लम्स होते थे कि लीनियरली डिपेंडेंसी आपको चेक करना होता था, सपोज करो एक इक्वेशन है a x one plus b x two equal to another constant suppose c, और इसको ले लेते हैं d x one plus e x two equal to f. अगर इस तरह से इक्वेशन होती थी तो हम क्या करते थे इसके लिए ऑगमेंटेड, या अगर सपोज करो ये जीरो है राइट हैंड साइड, तो हम क्या करते थे इसके लिए एक Matrix लेते थे और उसका Determinant चेक करते थे, यानी कि ए बी सी डी ये कॉफिशिएंट Matrix ले, लेते थे हम, और अगर इसका Determinant इक्वल टू जीरो आ जाता था तो लीनियरली डिपेंडेंट हो जाते थे, अगर नॉट इक्वल टू जीरो होता था तो लीनियरली इंडिपेंडेंट। तो सेम वर्क हम यहाँ भी करेंगे। तो जो y3 हमें यहाँ पर दिया है, जो फंक्शन है x का a y one x plus b y two x, और जो एक दूसरा फंक्शन y4 है वो दिया गया है c y one x plus d y two x. अगर हमें चेक करना है कि ये डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट है तो ए बी सी डी में क्या रिलेशन होगा, तो हम एक Matrix तैयार करते हैं जिसको हम कॉफिशिएंट Matrix बोलेंगे ए बी सी डी, और कहा है फॉर लीनियरली इंडिपेंडेंस, तो दिस इस Matrix का या इस Determinant, इसका जो Determinant है वो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए। इसको एक्सपेंड करने पर हमें मिलेगा A D minus B C not equal to zero, और यहाँ से हमें पता चलता है A D not equal to B C. अभी देखते हैं ये कौन सा ऑप्शन दे रहा है, A D not equal to B C option C दे रहा है, तो ये करेक्ट आंसर होगा। Let T R cube to R cube be a linear transformation such that T this one equal to this, this and this. The dimension of the vector space is spanned by all the given eigenvectors of T. हमें Dimension निकालनी है आइगन vector की, जो आइगन vector से स्पैन होते हैं, उस vector space की आइगन यानी कि आइगन space की हमें Dimension बतानी है आइगन vector space का। तो सबसे पहले यहाँ पर जो एक गिवन है one two three minus one two minus one और वन फाइव ज़ीरो, इसको मैं एक सेट में इसको कॉल करता हूँ script B, script B equal to one two three, इसको मैंने ऐसे ही रो वाइज लिखा vectors को, और सेकंड है वन फाइव ज़ीरो और थर्ड है minus one two minus one. ये एक सेट मैंने बी स्क्रिप्ट बी कॉल किया इसको। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि कोई भी vector वन टू थ्री और वन फाइव ज़ीरो, ये दो vector हैं। आ, मैं कोई सा भी एक स्केलर सी ले लूं तो ऐसा कोई भी सी एग्जिस्ट नहीं करेगा कि यहाँ पर फाइव आ जाए और ज़ीरो आ जाए। यानी कि आप सी कुछ भी चूज कर लीजिए, आप किसी भी तरह से यहाँ पर टू या थ्री नहीं ला सकते। यानी कि ऐसा कोई भी स्केलर नहीं एग्जिस्ट करता जो इसको मल्टीप्लाई करने के, यानी कि एक दूसरे का मल्टीपल हो जाए। ऐसे ही आप दूसरा कॉम्बिनेशन भी देख सकते हैं। तो ये जो आपका स्क्रिप्ट बी सेट है ये लीनियरली लीनियरली इंडिपेंडेंट है। अगर आप ऐसे चेक नहीं कर पा रहे हैं तो आप इससे आसानी से ऑगमेंटेड Matrix कंसीडर करें या इन तीनों vectors को रो वाइज या कॉलम वाइज एक उसमें रखें। तो मैं इसको कॉलम वाइज रख लेता हूँ, वन फाइव ज़ीरो और minus one two minus one, इस तरह से Matrix में रखा और इसकी रैंक चेक कर लीजिए। रैंक अगर तीन होगी तो ये लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसका इक्विवेलेंट Matrix लिखता हूँ तो ये जीरो, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई कराया माइनस कराया, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई कराया माइनस कराया जीरो, थ्री से मल्टीप्लाई कराया माइनस कराया, थ्री से मल्टीप्लाई कराया माइनस कराया और थ्री से मल्टीप्लाई कराया और माइनस कराया टू। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब मैं इन दोनों को लास्ट टू को ऐड कर दूंगा तो one one minus one zero three zero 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 और यहाँ पर ऐड किया ये टू। तो आप देख सकते हैं इसकी जो रैंक है, हो सकता है यहाँ पर एलिमेंट्स में कुछ मिस्टेक हो, लेकिन रैंक जो है आ, अगर इसको मैं Matrix ए कॉल कर दूं या जो भी है तो Matrix रैंक ऑफ बी जो आपकी मिल रही है वो मुझे आपका तीन मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो स्क्रिप्ट बी सेट जिसको मैंने बोला है, स्क्रिप्ट बी यानी कि इसकी स्टाइलिस्ट है थोड़ी, तो यहाँ पर ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है और इसमें इसमें जो एलिमेंट्स हैं वो तीन हैं जो लीनियरली इंडिपेंडेंट है और थ्री ही इस Vector space का Dimension है। तो ये आपका Basis हो जाएगा, यानी कि तीन जितना आपका लीनियरली इंडिपेंडेंट होता है और वो अगर Dimension के इक्वल हो जाए तो वो आपका Basis फॉर्म कर जाता है। तो इस ये जो स्क्रिप्ट बी है इसको मैं Basis कह सकता हूँ। और जो ये यहाँ पर एलिमेंट्स दिए गए हैं, सपोज करो मैं इसको ए बी सी अगर कॉल कर देता हूँ कन्वीनियंसी के लिए, तो यहाँ पर टी ए जो इमेज है वो खुद का ही है और टी बी जो इमेज है यहाँ पर 150 तो 2 10 0 यानी कि डबल है इसका, और टी सी जो है वो आपका 3 टाइम्स सी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ए टू बी और टू सी, अगर मैं इसको Matrix के फॉर्म में लिखूं, यानी कि अगर मैं इसको इस Basis के एलिमेंट्स में लिखूं तो इसको मैं कैसे लिख पाऊंगा, ए टाइम्स जो यहाँ पर है 1 टाइम्स आपका हो जाएगा A plus 0 times B plus 0 times C, ऐसे इसको लिख पाऊंगा मैं 0 times A plus 2 times B plus 0 times C, और यहाँ पर मैं लिख पाऊंगा 0 times A plus 0 times B plus 3 times C. तो इसको अगर ये जो कॉफिशिएंट है अगर मैं इससे इसका Matrix बना लेता हूँ तो ये होगा 1 0 0 0 2 0 0 0 3। तो ये Matrix नोटेशन आ गया है मेरा टी के लिए। तो टी के लिए मैं, मैंने जो Matrix ट्रांसफॉर्मेशन है वो मेरा ये आ गया है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके जो सारे के सारे डायगोनल एलिमेंट्स, ये एक डायगोनलाइजेबल Matrix है और इसके जो Eigenvalues हैं वो डायगोनल एलिमेंट्स हो जाएंगे 1 2 3, सारे के सारे Eigenvalues डिफरेंट हैं, डिफरेंट हैं और नॉन जीरो हैं, नॉन जीरो, डिफरेंट और नॉन जीरो। तो इस, इनके जो रेस्पेक्ट में या करस्पॉन्डिंग Eigenvector होंगे वो भी नॉन जीरो और डिफरेंट होंगे। तो नॉन जीरो और डिफरेंट होंगे तो तीन होंगे, तीन इंडिपेंडेंट क्योंकि डिफरेंट हैं और नॉन जीरो हैं, तो सिंपल सी बात है डिफरेंट हैं तो वो एक दूसरे का मल्टीपल नहीं होंगे, अदरवाइज वो डिपेंडेंट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको पता चल रहा है the eigenvectors are linearly independent. इसकी रीजनिंग क्या है, क्योंकि आपके जो Eigenvalues हैं वो डिफरेंट हैं। आप इसको यहाँ से प्रूव भी कर सकते हैं कि इसके रेस्पेक्ट में आप Eigenvectors निकालें और फिर देख सकते हैं कि वो Eigenvector इसी तरह से Matrix में रखें उसको और चेक कर लीजिए कि उसके जो रैंक है वो 3 है या नहीं है। तो जो आपका आइगन वेक्टर से स्पेस जनरेट हो रहा था उसकी जो Dimension है वो थ्री होगी। तो यहाँ पर ऑप्शन डी ट्रू। पर हमें दो सीक्वेंस ए एन और बी एन दे रखी है और ए वन का फर्स्ट टर्म वन है और ए एन के अपकमिंग टर्म्स को हम निकाल सकते हैं। A n plus minus one raise to the power n one upon two की पावर एन से। यहाँ से अगर मैं ए टू निकालता हूँ तो मैं उसको लिख सकता हूँ a one plus minus one raise to the power one upon two. इसकी वैल्यू अगर मैं ए वन की रख देता हूँ one plus minus one upon two यानी कि one minus one upon two, यहाँ से ए टू का वैल्यू आ गया है। इसी तरह मैं ए थ्री की वैल्यू निकालता हूँ, ए थ्री को मैं लिख सकता हूँ a two plus minus one square one upon two के पावर टू और इसका वैल्यू होगा one minus one upon two plus one upon four. फिर ए फोर का वैल्यू निकालता हूँ मैं तो वो होगा a three minus one upon two के पावर थ्री और ए थ्री का वैल्यू है one minus one upon two plus one upon four minus one upon eight. इस तरह से मैं निकाल सकता हूँ अपकमिंग सारी टर्म्स की। तो मैं ए एन प्लस वन की अगर वैल्यू निकालता हूँ तो मैं इसको कैसे लिखूंगा, one minus one upon two plus one upon four minus one upon eight plus इसी तरह से मैं लिखूंगा इसको वन अपॉन सिक्सटीन और ये आगे प्रोसीड होता जाएगा। अगर मैं यहाँ पर ए एन की लिमिट चेक करना चाहता हूँ, ए एन की चेक करूँ या ए एन प्लस वन की चेक करूँ, क्योंकि एक टर्म्स जोड़ने या घटाने पर सीक्वेंस की कन्वर्जेंस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर अगर मैं इसकी लिमिट निकालता हूँ तो मुझको, क्योंकि यहाँ पर ये आप देख सकते हैं ये एक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है और इसका जो सम है उसको हम देख सकते हैं a upon one minus r से और यहाँ पर one upon one minus half, क्योंकि यहाँ पर ज्योमेट्रिक सीरीज का जो कॉमन रेशियो है वो माइनस हाफ है और यहाँ से मुझको मिलता है टू अपॉन थ्री, यानी कि ए एन एक कन्वर्जेंट सीक्वेंस है, ए एन कन्वर्ज करती है इसका इस तरह से और ये एक नॉन जीरो नंबर पर कन्वर्ज कर रही है। बी एन के कन्वर्जेंस हम देखते हैं कि बी एन का कन्वर्जेंस क्या है। तो बी एन हमारी डिफाइन की गई है इस तरह से two times a n plus one minus a n upon a n. तो मैं यहाँ पर ए एन प्लस वन का वैल्यू रख देता हूँ जो कि है a n plus minus one raise to the power n into Two raise to the power minus n minus a n upon a n, और इसको मैं फर्दर सिंप्लीफाई करने से करके लिख सकता हूँ one plus two minus one की power n upon two raise to the power n into a n, इस तरह से मैं लिख सकता हूँ। और यहाँ से इसको भी मैं और सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, one plus minus one raise to the power n upon two raise to the power n minus one a n. अगर मुझे बी एन की लिमिट चेक करनी है, limit of b n equals to हो जाएगा limit of one plus minus one raise to the power n upon two raise to the power n minus one a n. और हम जानते हैं कि limit one upon two raise to the power n आपकी ज़ीरो को टेंड्स करती है, तो यहाँ से इसकी जो लिमिट है वो ज़ीरो को टेंड्स कर रही है one upon two raise to the power n minus one की, तो फाइनली ये ज़ीरो को टेंड्स हो जाएगा, तो लिमिट वन प्लस ज़ीरो, यानी कि बी एन भी आपकी कन्वर्जेंट है और ए एन भी आपकी कन्वर्जेंट है। बी एन और एवरी कन्वर्जेंट सीक्वेंस जो होती है वो कॉची होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी को देखते हैं, a n converges to a non zero number, क्योंकि वो टू बाई थ्री को कन्वर्ज कर रहा था, और बी एन भी कन्वर्ज करती है इसलिए बी एन कॉची है, तो ऑप्शन बी आपका ट्रू हो जाएगा। फंक्शन दे रखा है जो रियल वैल्यूड फंक्शन है और ओपन इंटरवल माइनस वन से वन पर डिफाइन है। एफ एक्स इस फॉर्मूले को फॉलो करता है, यानी कि f x equals to x square upon one minus cos x, और ये ट्रू है जब एक्स आपका जीरो नहीं है और एफ जीरो की वैल्यू टू दे रखी है। यहाँ पर फंक्शन का टेलर एक्सपेंशन दे रखा है, यानी कि एफ एक्स को हम लिख सकते हैं summation a n x raise to the power n, और एन जो वेरी कर रहा है जीरो से इन्फिनिटी तक, और ये ट्रू है सभी एक्स के लिए जो माइनस वन और वन इस इंटरवल में आते हैं। तो हमें बतानी है summation a two n plus one का सम कितना होगा जो कि जीरो से एन तक जाते हैं। तो इसका सम निकालने के लिए सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं आखिर ये है क्या। तो अगर मैं यहाँ से निकालता हूँ, इसके समेशन को एक्सपेंड करता हूँ, तो मैं इसको लिख सकता हूँ a a one plus a three plus a five plus and so on, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑड, ऑड ए आईज हैं, यानी कि जिन, जिन आई की वैल्यूज ऑड नंबर है वो वाले यहाँ पर ए आई हैं। अब यहाँ से हम इसको एक्सपेंड करते हैं एफ एक्स को, तो मैं एफ एक्स को लिख सकता हूँ ए नोट, ए नोट X raise to the power zero यानी कि वन यहाँ पर, और अगली जो टर्म होगी वो वन पुट करने पर यानी कि a one x plus a two x square plus and so on. तो यहाँ पर अगर मुझे सिर्फ और सिर्फ कॉफिशिएंट चाहिए और वेरिएबल को हटाना है तो ऐसी दो रियल वैल्यू हैं जो इस काम को कर सकते हैं। एक तो वन, x इक्वल्स टू वन और x equals to minus one. Minus one से सिर्फ साइन में चेंजेस आएगा लेकिन x एक तरह से डिसअपियर हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर एफ वन की वैल्यू देखता हूँ, यहाँ पर एफ वन क्या आएगा, ये आएगा a naught plus a one plus a two plus a three and so on. और ऐसे ही अगर मैं माइनस वन पर वैल्यू देखता हूँ एफ माइनस वन, तो वो मुझको क्या मिलेगा, a naught minus a one, a naught minus a one plus a two minus a three plus a four minus a five और एंड सो ऑन। अब यहाँ से अगर मैं जो गिवन एक्सप्रेशन था f x equals to x square upon one minus cos x, यहाँ से अगर मैं एफ वन की वैल्यू निकालता हूँ तो वो मुझे मुझे क्या मिलेगी, वो मुझको मिलेगी one upon one minus cos one. और एफ माइनस वन की वैल्यू निकालता हूँ क्योंकि कोस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो सेम मिलेगी, यानी कि एफ वन और एफ टू की वैल्यू सेम है। तो मैं यहाँ पर इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करा देता हूँ, और सब्ट्रैक्ट इसलिए करा रहा हूँ ताकि मेरे ये वाले कट जाएं, तो ये मेरे माइनस हो जाएंगे और ये प्लस, ये भी प्लस, यानी कि two times a one plus two times a three plus two times a five and so on. और यहाँ पर वैल्यू जीरो हो गई है क्योंकि एफ वन और एफ माइनस वन सेम है। यहाँ से टू कॉमन ले सकते हैं तो आपको मिलेगा a one plus a three plus a five and so on. तो जो हमसे पूछा गया था, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो पूछा गया था उसकी वैल्यू किसके इक्वल हो गई है, जीरो के, यानी कि ऑप्शन ए ट्रू होगा। वाई वन और वाई टू जो कि फंक्शन है एक्स के, ट्वाइस डिफरेंशिएबल फंक्शन है ऑन इंटरवल आई पर, और ये डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, मतलब ये कोई डिफरेंशियल इक्वेशन है और वाई वन और वाई टू उसके सॉल्यूशन है तो वो उसको सेटिस्फाई करेंगे। तो हमें बताना है कि वाई वन क्या है, इन चार ऑप्शंस में से या सजेशन में से हमें करेक्ट सजेशन को चूज करना है। तो सबसे पहले जो कि फंक्शन है, अगर हम इसमें एलिमिनेशन मेथड लगाते हैं यानी कि डिफरेंशियल इक्वेशन में जो कि है d y one upon d x minus y one minus y two equals to e raise to the power x, और सेकेंड इक्वेशन है two times y one upon d x plus d y two upon d x minus six times y one equals to zero.
अगर हम इसमें एलिमिनेशन मेथड भी लगाते हैं तो यहाँ पर कोई भी एक वेरिएबल और उसके कॉफिशिएंट, डिफरेंशियल कॉफिशिएंट हमें नहीं मिलेंगे। यानी कि हम चाहते हैं कि single variable, single dependent variable और उसके डिफरेंशियल कॉफिशिएंट मिले, जबकि हमें एलिमिनेशन मेथड लगाने से ऐसा कुछ भी नहीं मिलता है। तो हम क्या करते हैं कि एक जो डिफरेंशियल इक्वेशन है फर्स्ट वाली, उसी को हम डिफ्रेंशिएट करा देते हैं। तो यहाँ से अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट कराता हूँ तो मुझे मिलेगा d two y one upon d x two minus d y one upon d x minus d y two upon d x equals to e raise to the power x. अब यहाँ पर जो हमें मिला है डी वाई टू, वो हम इस इक्वेशन से इसमें यूज कर लेते हैं। तो मैं इसको लिख सकता हूँ d two y one upon d x two minus d y one upon d x minus, यहाँ से मैं यूज करूंगा six y one minus two d y one upon d x equals to e raise to the power x. और इसको फर्दर सिंप्लीफाई करने पर हमें जो इक्वेशन मिलेगी वो मिलेगी d two y one upon d x two plus d y one upon d x minus six y one equals to e raise to the power x. अब ये एंटायर इक्वेशन जो है वाई वन और इसके डिफरेंशियल कॉफिशिएंट में है। अब मैं इसके लिए होमोजे सॉरी ऑक्सिलरी इक्वेशन लिख सकता हूँ और उसको इसको फर्दर सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखने के लिए मैं कैपिटल डी को यूज करूंगा differential operator d upon d x के लिए। तो मैं लिख सकता हूँ d square plus d square plus d minus six outside y one equals to e raise to the power x. इसके लिए मैं ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखता हूँ इन टर्म्स ऑफ m। तो m square plus m minus six equals to zero और इसके जो मुझे रूट मिलेंगे वो मिलेंगे टू और माइनस थ्री। हमारे पास दोनों ही रूट रियल हैं तो हम इसके लिए कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन लिख सकते हैं। तो complementary function in terms of x क्या होगा, c one e raise to the power two x plus c two e raise to the power minus three x. ये कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन हो गया है, लेकिन आप देखेंगे यहाँ पर राइट हैंड साइड जीरो के इक्वल नहीं है, तो इसका पर्टिकुलर इंटीग्रल भी एग्जिस्ट करेगा। तो पर्टिकुलर इंटीग्रल क्या होगा, एक्चुअली जो राइट हैंड साइड है वो उसको हम x मान लेते हैं, यानी कि फंक्शन ऑफ x वो है e raise to the power a x type का। और जब इस टाइप का होता है तो हमारा जो पी आई हो जाता है one upon f d और यहाँ पर x। कंडीशन है कि इस d को रिप्लेस करते हैं हम a से और एफ ए जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, otherwise one upon f a defined नहीं होगा। तो अब मुझे पर्टिकुलर इंटीग्रल चाहिए क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन तो मुझे मिल ही गया है। तो इसका होगा particular integral P I equals to one upon d square plus d minus six और यहाँ पर e raise to the power x और d को मैं रिप्लेस करूंगा वन से क्योंकि यहाँ पर a का वैल्यू वन है, तो ये हो जाएगा e raise to the power x upon minus four या e raise to the power x upon four. अब मेरा जो सॉल्यूशन है वो क्या हो गया, complementary function plus P I, यानी कि c one e raise to the power two x plus c two e raise to the power minus three x minus e raise to the power x upon four. कौन से गिवन ऑप्शन से ये मैच कर रहे हैं ये हम देख लेते हैं। ऑप्शन सी से मैच कर रहे हैं तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। Let f and g be continuous function on R such that fx equal to integration from 0 to x gt dt and gx equal to integral from x to 0 ft dt plus 1, then uh, fx square plus gx square equal to what? तो हमें इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है कि ये आखिर वैल्यू क्या होगा। तो आपको जो ये प्रॉब्लम गिवन है इस टाइप के प्रॉब्लम में सबसे पहले आपको एक एफ एक्स डिफाइन किया गया है और उसी तरह आपको जी एक्स भी डिफाइन किया गया है, लेकिन हमें जो वैल्यू चाहिए वो तो एफ एक्स की चाहिए और एफ एक्स आपको डिफाइन किया गया है जीरो से x g t d t, यानी कि अब यहाँ से आ, इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए और डिफ्रेंशिएट करने पर क्योंकि डेफिनेट इंटीग्रल है यहाँ से आपको जी एक्स मिल जाएगा और ऐसे ही आ, जो आपको जी एक्स डिफाइन किया गया है जो x से zero f t d t plus one, यहाँ से आपको एक फंक्शन एफ टी आपको मिल जाएगा। तो इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करा दो तो आपको एफ एक्स और जी एक्स आपको मिल सकता है और फिर उसका स्क्वायर करने पर हमें जो पूछा गया है डिजायर्ड रिजल्ट उसके बारे में आइडिया हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं इसमें जो f x equal to zero to x g t d t, इसमें मैं डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ विद रेस्पेक्ट टू एक्स, तो ये हो जाएगा f dash x equal to g x. Leibniz rule हम इसमें अप्लाई कर रहे हैं, तो जहाँ टी आया है उसको अपर लिमिट से चेंज करेंगे और फिर अपर लिमिट का डेरिवेटिव माइनस सेम वर्क करेंगे हम लोअर लिमिट के, और लोअर लिमिट यहाँ पर ज़ीरो है तो ज़ीरो का डेरिवेटिव ज़ीरो, तो ये वाली टर्म कैंसिल आउट ही हो जाएगी। तो यहाँ से आपको मिला f dash x equal to g x. ऐसे ही अब जो आपको दूसरा ये है, इसको f dash x equal to g x, इसको आप बोल दीजिए p one, equation p one, और इसको भी मैं डिफ्रेंशिएट करा रहा हूँ तो g dash x equal to f zero और जीरो का डेरिवेटिव ज़ीरो, तो ये टर्म तो फाइनली ज़ीरो हो जाएगी, माइनस एफ एक्स और एक्स का डेरिवेटिव वन, और जब वन का करेंगे तो यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा। तो आपको यहाँ से मिला g dash x equal to minus of f x, इसको आप कॉल कर दीजिए पी टू। अब आपको यहाँ पर देखिए इस तरह से मिल गया है एफ एक्स और जी एक्स। तो हम इसको कुछ इसमें मैं दोनों को पहले एक साथ लिख लेता हूँ ताकि समझने में आसानी हो। तो यहाँ पर f dash x equal to g x, ये हमें मिला था पी वन इक्वेशन। क्योंकि हमें जो चाहिए आ, हमें चाहिए f x square plus g x square का वैल्यू। तो हम क्या कर मैं क्या करने जा रहा हूँ, इसमें राइट साइड में एफ एक्स है तो इसको मैं जी एक्स से मल्टीप्लाई करा देता हूँ, और इसमें राइट में जी एक्स है तो मैं इसको एफ एक्स से मल्टीप्लाई करा देता हूँ थ्रू आउट। तो ये क्या होगा, दोनों को सम करने पर राइट साइड मेरा ज़ीरो हो जाएगा। तो ये हो जाएगा जी डैश एक्स और ये हो जाएगा g x plus f x और f dash x equal to zero. ये दोनों इक्वेशन को मैंने पहले मल्टीप्लाई कराया और फिर दोनों को ऐड कर दिया, तो मैंने इकट्ठे ऑपरेशन लगा दिए हैं इसमें। अब आप देखिए अगर कुछ इस तरह से लिखा होता है एक्स डी एक्स, तो इसका जो इंटीग्रेशन होता है क्या होता है, एक्स स्क्वायर ये हो जाता है। तो सेम यहाँ पर करेंगे, हम इंटीग्रेट करने जा रहे हैं इसको, ये जो इक्वेशन हमें, इसको मैं पी थ्री कॉल कर देता हूँ। तो इस इक्वेशन को जब हम करेंगे तो ये मिलेगा जी एक्स का स्क्वायर प्लस एफ एक्स का स्क्वायर equal to zero. जो आप सोच रहे हैं डिवाइडेड बाय टू नहीं लिखा, वो फाइनली राइट में मल्टीप्लाई कराएँगे तो वो ज़ीरो हो जाएगा। आ, तो इसको मैं सी बोल देता हूँ क्योंकि जब हम कांस्टेंट का इंटीग्रेशन कराएँगे तो सी आएगा। तो अब हमें यहाँ पर आप देख सकते हैं जो गिवन डेटा था यहाँ से एफ एक्स, अगर मैं इसमें ज़ीरो पुट कर दूँ यहाँ पर, अगर मैं इसमें ज़ीरो पुट कर दूँ यहाँ पर तो ये एफ ज़ीरो हो जाएगा और एफ ज़ीरो का वैल्यू क्या हो जाएगा, ज़ीरो टू ज़ीरो इंटीग्रेशन यानी कि ज़ीरो। और ऐसे ही इसमें मैं जी ज़ीरो पुट कर दूँ तो ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो टू ज़ीरो, ये ज़ीरो हो जाएगा इतना वैल्यू, और जो बचेगा वो वन बचेगा। तो जी ज़ीरो क्या मिला, वन। तो एफ ज़ीरो ज़ीरो और जी ज़ीरो वन। तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ ज़ीरो पर इसका वैल्यू, तो एफ ज़ीरो ज़ीरो देता है और जी ज़ीरो वन वैल्यू देता है, तो one square plus zero square equal to C. तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि सी इक्वल टू वन। तो ये हमें एक वैल्यू मिल गई है जो ज़ीरो से कि सी का वैल्यू ज़ीरो है, सॉरी सी का वैल्यू वन है। तो अब हमें राइट साइड में जो दिया गया था जी एक्स, मैं यूज़ कर रहा हूँ सी का value g x square plus f x square equal to c, c की जगह क्या हो गया वन। तो हमसे यही पूछा गया था कि f x square plus g x square equal to what, तो इसका जो वैल्यू है वो वन है और एक्स आपका कुछ भी हो, ये for all x belongs to R सभी के लिए ट्रू है। रैंडम एक्स लेके हमने इस पर वर्कआउट करा है।